सवाल दावा ए भारत में उष्णकटिबंधीय मानसून प्रकार की जलवायु है। कारण आर भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के ठीक बीच में स्थित है। कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है सी ए सच है, लेकिन आर झूठा है। सवाल निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मानसून की अवधि दक्षिणी भारत से उत्तरी भारत की ओर घटती जाती है। दो, भारत के उत्तरी मैदानों में वार्षिक वर्षा की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। सही उत्तर है सी एक और दो दोनों। सवाल निम्नलिखित में से किस स्थान पर आर्द्र जलवायु का अनुभव होता है? एक अहमदाबाद, दो कोची, तीन लुधियाना, चार तेजपुर। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक और दो, बी केवल एक और तीन, सी केवल दो और तीन, डी केवल दो और चार। सही उत्तर है डी केवल दो और चार। सवाल निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में सबसे अधिक औसत वार्षिक वर्षा होती है? A Arunachal Pradesh, B Sikkim, C Kerala, D Jammu और कश्मीर। सही उत्तर है बी सिक्किम। सवाल निम्नलिखित में से किन स्थानों के जोड़े में कुल वार्षिक वर्षा में सबसे अधिक अंतर है, भले ही वे लगभग समान अक्षांश के साथ स्थित हों? ए बेंगलुरु और चेन्नई, बी मुंबई और विशाखापत्तनम, सी अजमेर और शिलोंग, डी नागपुर और कोलकाता।
सही उत्तर है सी अजमेर और शिलोंग। सवाल भारत में सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः होती है। ए उत्तर पूर्वी मानसून, बी मानसून का पीछे हटना, सी दक्षिण पश्चिम मानसून, डी संवहन वर्षा। सही उत्तर है सी दक्षिण पश्चिम मानसून। सवाल उत्तर पूर्वी मानसून के कारण सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है। A Assam, B Paschim Bengal, C Tamil Nadu, D Odisha. सही उत्तर है सी तमिलनाडु। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा एक दिए गए भारतीय शहरों का उनकी सामान्य वार्षिक वर्षा के घटते क्रम में सही क्रम है? A Kochi, Kolkata, Delhi, Patna. B Kolkata, Kochi, Patna, Delhi. C Kochi, Kolkata, Patna, Delhi. D Kolkata, Kochi, Delhi, Patna. सही उत्तर है सी कोची, कोलकाता, पटना, दिल्ली। सवाल आम की बौछार होती है। क आमों की बौछार, बी आम का गिरना, सी बिहार और बंगाल में मार्च अप्रैल में वर्षा, डी आम की फसल। सही उत्तर है डी आम की फसल। सवाल निम्नलिखित स्थानों में से किस स्थान पर सबसे कम वर्षा होती है? A Leh, B Bikaner, C Jaisalmer, D Cherrapunji. सही उत्तर है ए लेह। सवाल निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे कम वार्षिक वर्षा होती है? ए बेल्लारी, ब Jaisalmer, C Jodhpur, D Leh. सही उत्तर है डी लेह। सवाल दक्षिण पश्चिम मानसून के दौरान निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे कम वर्षा होती है? A Kolkata, B Mangalore, C Chennai, D Delhi.
सही उत्तर है सी चेन्नई। सवाल चेरापूंजी अवस्थित है। A Assam, B Manipur, C Meghalaya, D Mizoram. सही उत्तर है सी मेघालय। सवाल भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है। ए पश्चिमी घाट, हिमालयी क्षेत्र और मेघालय, बी मध्य प्रदेश और बिहार, सी उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब, डी आंध्र प्रदेश और विदर्भ। सही उत्तर है ए पश्चिमी घाट, हिमालयी क्षेत्र और मेघालय। सवाल भारत में प्रचुर मात्रा में वर्षा होती है लेकिन फिर भी इसे प्यासी भूमि माना जाता है। इसका कारण है ए पानी का तेजी से बहना, बी बारिश के पानी की त्वरित वाष्पीकरण, सी केवल कुछ महीनों के दौरान वर्षा की एकाग्रता, डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी। सवाल भारत में निम्नलिखित में से कौन सी जल प्रबंधन रणनीति लागत प्रभावी है? ए फ्लस्टी प्रणाली में सुधार, बी अपशिष्ट जल का उपचार और उपयोग, सी वर्षा जल संचयन, डी पानी का पुनर्चक्रण और पुनः उपयोग। सही उत्तर है सी वर्षा जल संचयन। सवाल भारत में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में औसतन 200 मिलीमीटर वर्षा होती है? A Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, B Jammu और कश्मीर, सी पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार, डी असम, मणिपुर, त्रिपुरा। सही उत्तर है बी जम्मू और कश्मीर। सवाल झारखंड में किस मानसून से वर्षा होती है? ए उत्तर पूर्वी मानसून, बी दक्षिण पश्चिम मानसून, सी नॉर्वेस्टर, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है बी दक्षिण पश्चिम मानसून। सवाल भारत के अर्ध शुष्क क्षेत्रों में वाटरशेड विकास की पहचान है। ए बड़े पैमाने पर शेड की स्थापना ताकि बारिश का पानी वाष्पित न हो। बी मिट्टी के काम, मिट्टी संरक्षण, नमी और भूमिगत जल पुनर्भरण का उपक्रम। सी रॉक स्ट्रेट स्तर पर पानी को टैप करने के लिए गहरे नलकूप की ड्रिलिंग। डी मौसमी नदियों से पानी बांधकर टैंकों की एक प्रणाली स्थापित करना। सही उत्तर है डी मौसमी नदियों से पानी बांधकर टैंकों की एक प्रणाली स्थापित करना। सवाल जब पुष्कर की पहाड़ियों में अत्यधिक भारी वर्षा होती है तो बाढ़ कहाँ आती है? A Ajmer, B Sawai Madhopur, C Balotra, D Sojat. सही उत्तर है सी बालोतरा। सवाल भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा परिभाषित एक बरसात का दिन वो दिन होता है जब एक बिंदु पर वर्षा प्राप्त होती है। ए 24 घंटे में 0.5 मिलीमीटर से 1 मिलीमीटर, बी 24 घंटे में 1.1 मिलीमीटर से 1.5 मिलीमीटर, सी 24 घंटे में 1.6 मिलीमीटर से 2 मिलीमीटर, डी 24 घंटे में 2.5 मिलीमीटर से ऊपर। सही उत्तर है डी 24 घंटे में 2.5 मिलीमीटर से ऊपर। सवाल भारत में कितने जिले मरुस्थल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल हैं? ए 11 जिलों, बी 14 जिलों, सी 17 जिलों, डी 21 जिलों। सही उत्तर है डी 21 जिलों। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई जलवायु स्थिति। ए चेन्नई कोलकाता से अधिक गर्म है। बी हिमालय में हिमपात। सी पश्चिम बंगाल से पंजाब तक वर्षा कम हो जाती है। डी सतलुज गंगा के मैदान में सर्दियों में कुछ बारिश होती है। सूची द्वितीय।
कारण एक उत्तर पूर्वी मानसून दो ऊंचाई तीन पश्चिमी अवसाद चार समुद्र से दूरी पाँच अक्षांश code A B C D A एक दो चार पाँच बी चार पाँच एक तीन सी पाँच दो चार तीन डी पाँच एक तीन चार। सही उत्तर है सी पाँच दो चार तीन। सवाल दावा ए गंगा के मैदान में पश्चिम और उत्तर पश्चिम की ओर जाने पर मानसून की वर्षा कम हो जाती है। कारण आर गंगा के मैदान में नमी धारण करने वाली मानसूनी पवनें ऊपर की ओर बढ़ती हैं। उपरोक्त दो बयानों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। सवाल निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। दावा ए भारत में अंतर्देशीय जलमार्ग अच्छी तरह से विकसित नहीं है। कारण आर भारत के अधिकांश भागों में वर्ष में केवल चार महीने ही वर्षा होती है। कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। सवाल तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा मुख्यतः किसके कारण होती है? ए पश्चिमी विक्षोभ, बी दक्षिण पश्चिम मानसून, सी उत्तर पूर्वी मानसून, डी दक्षिण पूर्वी मानसून।
सही उत्तर है सी उत्तर पूर्वी मानसून। सवाल निम्न में से शीत ऋतु में वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है? A Kerala, B Tamil Nadu, C Paschim Bengal, D Orissa. सही उत्तर है बी तमिलनाडु। सवाल भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु की वर्षा किसके कारण होती है? ए पश्चिमी विक्षोभ, बी बंगाल की खाड़ी में मानसून, सी अरब सागर में मानसून, डी मानसून का पीछे हटना। सही उत्तर है ए पश्चिमी विक्षोभ। सवाल भारत के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में शीतकालीन वर्षा होती है? A Orissa, Karnataka, B Punjab, Tamil Nadu, C Arunachal Bihar Pradesh, D Tamil Nadu, Karnataka. सही उत्तर है बी पंजाब, तमिलनाडु। सवाल भारत के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में शीतकालीन वर्षा होती है? ए उत्तर पश्चिम, बी दक्षिण पश्चिम, सी उत्तर पूर्व, डी दक्षिण पूर्व। सही उत्तर है ए उत्तर पश्चिम। सवाल अभिकथन। ए शीत ऋतु में वायुमंडलीय दाब अधिक तथा वायु का तापमान कम होने पर प्रतिचक्रवातीय दशाएं बनती हैं। कारण आर उत्तरी भारत में शीतकालीन वर्षा निम्न तापमान के साथ प्रतिचक्रवाती परिस्थितियों के विकास का कारण बनती है। ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है सी ए सच है, लेकिन आर झूठा है।
सवाल दावा ए भारत के उत्तरी मैदानों में सर्दियों में कुछ वर्षा होती है। कारण आर उत्तर पूर्वी मानसून सर्दियों में सक्रिय होता है। ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सवाल भारत में सुनामी चेतावनी केंद्र अवस्थित है। A Chennai, B Mumbai, C Hyderabad, D Port Blair. सही उत्तर है सी हैदराबाद। सवाल भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना की गई है। A New Delhi, B Nagpur, C Jodhpur, D Pune. सही उत्तर है ए नई दिल्ली। सवाल भारत का निम्नलिखित में से कौन सा तट 2004 की सुनामी से सबसे अधिक प्रभावित हुआ था? ए मालाबार तट, बी कोंकण तट, सी कोरोमंडल तट, डी उत्तरी सरकार तट। सही उत्तर है सी कोरोमंडल तट। सवाल भारत का निम्नलिखित में से कौन सा तटीय क्षेत्र हुदहुद चक्रवात से प्रभावित था? ए आंध्र प्रदेश तट, बी केरल तट, सी चेन्नई तट, डी बंगाल तट। सही उत्तर है ए आंध्र प्रदेश तट। सवाल चक्रवात बंगाल की खाड़ी के तटीय क्षेत्रों में अधिक आते हैं क्योंकि ए बंगाल की खाड़ी में उच्च तापमान, बी बंगाल की खाड़ी में पानी में रसायन होते हैं जो चक्रवात बनाने में मदद करते हैं, सी अंडमान और निकोबार के द्वीपों की लंबी श्रृंखला चक्रवातों के लिए लॉन्चिंग पैड के रूप में कार्य करती है, डी बंगाल की खाड़ी की शंक्वाकार आकृति समुद्र में बनते समय चक्रवातों को उत्तर की ओर ले जाती है।
सही उत्तर है ए बंगाल की खाड़ी में उच्च तापमान। सवाल निम्नलिखित में से किस राज्य को सबसे अधिक प्राकृतिक आपदा का सामना करना पड़ता है? A Andhra Pradesh, B Orissa, C Bihar, D Gujarat. सही उत्तर है बी ओडिशा। सवाल देश का पहला आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थापित किया जा रहा है? A Hyderabad, Andhra Pradesh, B Bangalore, Karnataka, C Latur, Maharashtra, D Chennai, Tamil Nadu. सही उत्तर है सी लातूर, महाराष्ट्र। सवाल भारत का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र उच्च भूकंपीय तीव्रता के क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? ए उत्तराखंड, बी कर्नाटक पठार, सी कच्छ, डी हिमाचल प्रदेश। सही उत्तर है बी कर्नाटक पठार। सवाल भारत को कितने भूकंपीय जोखिम क्षेत्रों में बांटा गया है? ए पाँच, बी छः, सी चार, डी सात। सही उत्तर है सी चार। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? शहर भूकंपीय क्षेत्र। ए लक्षद्वीप तीन, बी हैदराबाद में, सी श्रीनगर, we D Chennai दो। सही उत्तर है बी हैदराबाद में। सवाल भारत का सर्वाधिक बाढ़ प्रवण राज्य है। A Assam, B Andhra Pradesh, C Bihar, D Uttar Pradesh. सही उत्तर है सी बिहार। सवाल उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित है? ए पश्चिमी क्षेत्र, बी पूर्वी क्षेत्र, सी मध्य क्षेत्र, डी उत्तरी क्षेत्र।
सही उत्तर है बी पूर्वी क्षेत्र। सवाल सूची आई प्राकृतिक आपदा को सूची दो क्षेत्र के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई प्राकृतिक खतरे ए बाढ़, बी भूकंप, सी सूखा, डी चक्रवात। सूची दो क्षेत्र एक हिमालयी तलहटी क्षेत्र दो झारखंड और उत्तरी ओडिशा तीन उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदानी भाग चार मध्य पूर्वी Bharat. Code A B C D A तीन एक दो चार, बी तीन एक चार दो, सी दो तीन एक चार, डी चार दो तीन एक। सही उत्तर है बी तीन एक चार दो। सवाल नीचे दो कथन दिए गए हैं। एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर के रूप में लेबल किया गया है। दावा ए हिमालय में भूस्खलन की आवृत्ति में वृद्धि हुई है। कारण आर हाल के वर्षों में हिमालय में बड़े पैमाने पर खनन हुआ है। उपर्युक्त के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। सवाल दावा ए पश्चिमी तट की तुलना में पूर्वी तट चक्रवातों के लिए सबसे अधिक संवेदनशील है। कारण आर भारत का पूर्वी तट उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों के क्षेत्र में स्थित है। उपरोक्त कथनों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सवाल दावा ए महाराष्ट्र के कोयना क्षेत्र के निकट भविष्य में अधिक भूकंप प्रवण होने की संभावना है। कारण आर कोयना बांध एक पुराने फॉल्ट प्लेन पर स्थित है जो कोयना जलाशय में जल स्तर में बदलाव के साथ अधिक बार सक्रिय हो सकता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। सवाल दावा ए पिछले कुछ दशकों के दौरान उत्तर भारतीय मैदानी इलाकों में बाढ़ की आवृत्ति में वृद्धि हुई है। कारण आर गाद जमा होने के कारण नदी घाटियों की गहराई में कमी आई है। कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। सवाल रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम है। ए लाल मिट्टी, ब काली मिट्टी, सी शुष्क मिट्टी, ड मिश्रित लाल पीली मिट्टी। सही उत्तर है ब काली मिट्टी। सवाल रेगुर मिट्टी सर्वाधिक फैली हुई है। A Maharashtra, B Tamil Nadu, C Andhra Pradesh, D Jharkhand.
सही उत्तर है ए महाराष्ट्र। सवाल बेसाल्टिक लावा के अपक्षय के कारण भारत की निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी का निर्माण हुआ है? ए जलोढ़ मिट्टी, बी लेटराइट मिट्टी, सी लाल मिट्टी, डी रेगर मिट्टी। सही उत्तर है डी रेगर मिट्टी। सवाल रेगुर का नाम है ए लाल मिट्टी, बी जलोढ़ मिट्टी, सी काली मिट्टी, डी लेटराइटिक मिट्टी। सही उत्तर है सी काली मिट्टी। सवाल भारत की निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ए रेगर मिट्टी, बी लेटराइट मिट्टी, सी जलोढ़ मिट्टी, ड लाल मिट्टी। सही उत्तर है ए रेगर मिट्टी। सवाल निम्नलिखित में से किसे देश की स्वयं ज्योति मिट्टी के रूप में जाना जाता है? ए जलोढ़ मिट्टी, बी लेटराइट मिट्टी, सी काली कपास मिट्टी, डी रेगिस्तानी मिट्टी। सही उत्तर है सी काली कपास मिट्टी। सवाल कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है? ए काला, बी लाल, सी जलोढ़, डी लेटराइट। सही उत्तर है एक काला। सवाल लाल मिट्टी पाई जाती है। ए छत्तीसगढ़ के मैदान, बी ट्रांस सरयू मैदान, सी मालवा पठार, डी शिलोंग पठार। सही उत्तर है सी मालवा पठार। सवाल मालवा पठार की प्रमुख मिट्टी है। ए काली मिट्टी, बी जलोढ़ मिट्टी, सी लाल मिट्टी, डी लेटराइट। सही उत्तर है ए काली मिट्टी। सवाल किस मिट्टी में कम सिंचाई की आवश्यकता होती है क्योंकि यह मिट्टी के पानी को बरकरार रखती है? ए लाल, बी काला, सी लेटराइट, डी जलोढ़।
सही उत्तर है बी काला। सवाल लेटेराइट मिट्टी प्रमुख है। ए मालाबार तटीय क्षेत्र, बी कोरोमंडल तटीय क्षेत्र, सी बुंदेलखंड, डी बघेलखंड। सही उत्तर है ए मालाबार तटीय क्षेत्र। सवाल लेटेराइट मिट्टी के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए वे नम उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की मिट्टी हैं। बी वे अत्यधिक निक्षालित मिट्टी हैं। सी उनकी प्रजनन क्षमता कम है। डी वे चूने में समृद्ध हैं। सही उत्तर है डी वे चूने में समृद्ध हैं। सवाल लेटेराइट मिट्टी पाई जाती है। A Uttar Pradesh, B Himachal Pradesh, C Punjab, D Maharashtra. सही उत्तर है डी महाराष्ट्र। सवाल भारत की निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी लोहे की अधिकता की उपस्थिति से अनुपजाऊ हो जाती है? ए रेगिस्तान की रेत, बी जलोढ़, सी पोडजोलिक, डी लेटेरिटिक। सही उत्तर है डी लेटेरिटिक। सवाल गंगा के मैदान की पुरानी कचहरी मिट्टी कहलाती है। A Bhabar, B Bhangar, C Khadar, D khondolite. सही उत्तर है बी भांगर। सवाल निम्न में से किस प्रकार की मिट्टी में न्यूनतम जल धारण क्षमता होती है? ए जलोढ़ रेतीली मिट्टी, बी दोमट रेतीली मिट्टी, ग चिकनी दोमट मिट्टी, ड दोमट मिट्टी। सही उत्तर है ए जलोढ़ रेतीली मिट्टी। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी एक भारत में सबसे अधिक उत्पादक मिट्टी है? ए लाल मिट्टी, ब काली मिट्टी, सी जलोढ़ मिट्टी, डी चूना मिट्टी। सही उत्तर है सी जलोढ़ मिट्टी। सवाल भारत में सबसे बड़ा मृदा समूह किस रूप में पाया जाता है? ए लाल मिट्टी, ब काली मिट्टी, सी रेतीली मिट्टी, डी जलोढ़ मिट्टी।
सही उत्तर है डी जलोढ़ मिट्टी। सवाल दोमट मिट्टी में कौन से मिट्टी के कण मौजूद होते हैं? ए रेत के कण, बी मिट्टी के कण, सी गाद कण, डी सभी प्रकार के कण। सही उत्तर है डी सभी प्रकार के कण। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी एक फसल मिट्टी की उर्वरता में सुधार के लिए उगाई जाती है? ए गेहूं, बी चावल, सी काला चना, उर्द, डी गन्ना। सही उत्तर है सी काला चना, उर्द। सवाल जब आप भारत के कुछ भागों में यात्रा करते हैं तो आपको लाल मिट्टी दिखाई देगी। इस रंग का मुख्य कारण क्या है? ए मैग्नीशियम की प्रचुरता, बी संचित ह्यूम्स, सी फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति, डी फॉस्फेट की बहुतायत। सही उत्तर है सी फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति। सवाल पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में उच्च सामग्री है। A aluminium, B calcium, C nitrogen, D phosphorus. सही उत्तर है बी कैल्शियम। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी फसल मिट्टी में नाइट्रोजन सामग्री को समृद्ध करती है? एक आलू, बी सोरघम, सी सूरजमुखी, डी मटर। सही उत्तर है डी मटर। सवाल भारतीय मिट्टी में सूक्ष्म पोषक तत्वों की अधिकतम कमी है। ए कॉपर, बी लोहा, सी मैंगनीज, डी जिंक। सही उत्तर है डी जिंक। सवाल पौधों को उपलब्ध मृदा जल अधिकतम होता है। ए चिकनी मिट्टी, बी रेतीली मिट्टी, सी रेतीली मिट्टी, ड दोमट मिट्टी। सही उत्तर है ए चिकनी मिट्टी। सवाल निम्नलिखित में से किस कण का व्यास शून्य दशमलव शून्य शून्य दो मिलीमीटर से कम है? ए मिट्टी, बी गाद, सी ठीक रेत, ड इनमें से कोई नहीं।
सही उत्तर है ए मिट्टी। सवाल मृदा लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान है। ए सूखी खेती विधि, ख खेतों में जिप्सम का प्रयोग, सी वनीकरण, डी समोच खेती। सही उत्तर है ख खेतों में जिप्सम का प्रयोग। सवाल मृदा लवणता एवं क्षारीयता के दीर्घकालीन विलन का प्रयोग होता है। A rock phosphate, B gypsum, C खाद, डी यूरिया। सही उत्तर है बी जिप्सम। सवाल सामान्य फसलों को उगाने के लिए उपयुक्त उपजाऊ मिट्टी का पीएच मान होने की संभावना है। ए तीन, बी चार, सी छह से सात, डी नौ से दस। सही उत्तर है सी छह से सात। सवाल अम्लीय मिट्टी को खेती योग्य बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जा सकता है? एक नींबू, B gypsum, C calcium, D सब्जी खाद। सही उत्तर है एक नींबू। सवाल भारत में सर्वाधिक क्षार क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? A Gujarat, B Haryana, C Punjab, D Uttar Pradesh. सही उत्तर है डी उत्तर प्रदेश। सवाल भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल किस राज्य में पाया जाता है? A Uttar Pradesh, B Haryana, C Gujarat, D Maharashtra. सही उत्तर है सी गुजरात। सवाल अलवणीकरण तब होता है जब मिट्टी में संचित सिंचाई का पानी वाष्पित हो जाता है, जिससे लवण और खनिज निकल जाते हैं। असिंचित भूमि पर लवणीकरण के क्या प्रभाव होते हैं? ए ये फसल उत्पादन को बहुत बढ़ाता है। बी ये कुछ मिट्टी को अभेद्य बनाता है। सी ये भूजल स्तर को बढ़ाता है। डी ये मिट्टी में हवा के स्थानों को पानी से भर देता है।
सही उत्तर है बी ये कुछ मिट्टी को अभेद्य बनाता है। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय बागान के लिए सबसे उपयुक्त है? ए अम्लीय, बी क्षारीय, सी जलोढ़, डी रेगुर। सही उत्तर है ए अम्लीय। सवाल मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में मृदा अपरदन की समस्या है? A Jabalpur, B Bhopal, C Morena, D Khandwa. सही उत्तर है सी मुरैना। सवाल निम्नलिखित में से किस प्रकार का अपरदन चंबल बीहड़ों के निर्माण के लिए उत्तरदायी है? A splash, B sheet, C rill, D gully. सही उत्तर है डी गली। सवाल भारत में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में मृदा अपरदन की समस्या गंभीर है? ए मालवा पठार, बी शिवालिक पर्वतमाला के तलहटी क्षेत्र, सी दक्कन, डी मेघालय पठार। सही उत्तर है बी शिवालिक पर्वतमाला के तलहटी क्षेत्र। सवाल भारत में निम्न में से कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है? ए मालवा पठार, बी उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र, सी आंध्र के तटीय क्षेत्र, डी चंबल घाटी। सही उत्तर है डी चंबल घाटी। सवाल निम्नलिखित में से मृदा अपरदन की प्रक्रिया का सही क्रम पहचानिए। ए स्प्लैश अपरदन, शीट अपरदन, रिल अपरदन, गली अपरदन। बी शीट अपरदन, स्प्लैश अपरदन, गली अपरदन, रिल अपरदन। सी रिल अपरदन, गली अपरदन, शीट अपरदन, स्प्लैश अपरदन। डी गली अपरदन, रिल अपरदन, शीट अपरदन, स्प्लैश अपरदन। सही उत्तर है ए स्प्लैश अपरदन, शीट अपरदन, रिल अपरदन, गली अपरदन। सवाल कृषि भूमि सबसे तेजी से नष्ट होती है जब इसे लगाया जाता है। ए सोरघम, बी आलू, सी गेहूं, डी तिपतिया घास।
सही उत्तर है ए सोरघम। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा मृदा उर्वरता प्राप्त करने का सही तरीका नहीं है? ए फसल संकेतन, बी मिश्रित खेती, सी बीज संशोधन, डी एकाधिक फसल। सही उत्तर है सी बीज संशोधन। सवाल फसलों का चक्रीकरण किसके लिए आवश्यक है? ए पौधों में प्रोटीन सामग्री बढ़ाना, बी विभिन्न फसलों को प्राप्त करना, सी मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि, डी मिट्टी की नमी बनाए रखना। सही उत्तर है सी मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि। सवाल मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। ए भारी बारिश, बी वनों की कटाई, सी वनीकरण, डी अतिचारण। सही उत्तर है सी वनीकरण। सवाल मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। ए अत्यधिक चराई, बी पौधों को हटाने, सी वनीकरण, डी पक्षियों की बढ़ती संख्या। सही उत्तर है सी वनीकरण। सवाल मृदा संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित प्रथाओं पर विचार कीजिए। एक फसल चक्र, दो बालू की बाढ़, तीन सीढ़ीदार, चार हवा का टूटना। भारत में मृदा संरक्षण के लिए उपर्युक्त में से कौन सी विधियां उपयुक्त मानी जाती हैं? ए एक, दो और तीन, बी दो और चार, सी एक, तीन और चार, डी एक, दो, तीन और चार। सही उत्तर है सी एक, तीन और चार। सवाल भारत में मृदा अपरदन की समस्या निम्नलिखित में से किससे जुड़ी है? एक सीढ़ीदार खेती, दो वनोन्मूलन, तीन उष्णकटिबंधीय जलवायु। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल एक और तीन, डी एक, दो और तीन।
सही उत्तर है बी केवल दो। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा कृषि में जल संरक्षण में मदद कर सकती है? एक, भूमि की शून्य जुताई पर कमी। दो, खेत की सिंचाई करने से पहले जिप्सम का प्रयोग करें। तीन, फसल अवशेषों को खेत में ही रहने देना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए, केवल एक और दो। बी, केवल तीन। सी, केवल एक और तीन। डी, एक, दो और तीन। सही उत्तर है डी, एक, दो और तीन। सवाल दावा। ए, डेक्कन ट्रैप की रेगुर मिट्टी का रंग काला है। कारण आर, वे ह्यूमस से समृद्ध हैं। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। कोड ए, दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी, दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी, ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी, ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है सी, ए सच है, लेकिन आर झूठा है। सवाल अभिकथन। ए, काली मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है। कारण आर, वे ह्यूमस से भरपूर होते हैं। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। कोड ए, दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी, दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी, ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी, ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है सी, ए सच है, लेकिन आर झूठा है। सवाल अभिकथन। ए, काली मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है। कारण आर, वे नाइट्रोजन और कार्बनिक पदार्थों से भरपूर होते हैं। उपर्युक्त के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? कोड ए, दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी, दोनों ए और आर सत्य हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है सी ए सच है, लेकिन आर झूठा है। सवाल भारत की लेटराइट मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? एक, ये प्राय लाल रंग के होते हैं। दो, ये नाइट्रोजन और पोटाश से भरपूर होते हैं। तीन, वे राजस्थान और उत्तर प्रदेश में अच्छी तरह से विकसित हैं। चार, इस मिट्टी में साबूदाना और काजू अच्छे से उगते हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए एक, दो और तीन, बी दो, तीन और चार, सी एक और चार, डी केवल दो और तीन। सही उत्तर है सी एक और चार। सवाल दावा ए आंध्र प्रदेश के कुल क्षेत्र में शुद्ध बोए गए क्षेत्र का प्रतिशत पश्चिम बंगाल की तुलना में कम है। कारण आर आंध्र प्रदेश के अधिकांश भाग की मिट्टी लेटेराइट है। कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है सी ए सच है, लेकिन आर झूठा है। सवाल दावा ए हिमालय की मिट्टी धरण में समृद्ध है। कारण आर हिमालय में वन आच्छादन का सबसे बड़ा क्षेत्र है। कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है।
सही उत्तर है डी ए झूठा है, लेकिन आर सच है। सवाल भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार का वन सबसे बड़ा क्षेत्र है? ए पर्वतीय अर्ध शीतोष्ण वन, बी उपोष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन, सी उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन, डी उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन। सही उत्तर है सी उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन। सवाल सागौन और साल किसके उत्पाद हैं? ए उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, बी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, सी उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन, डी अल्पाइन वन। सही उत्तर है ए उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। सवाल संटी वृक्ष पाया जाता है? A Aravalli, B Himalaya, C Nilgiri, D Vindhya. सही उत्तर है बी हिमालय। सवाल कत्था बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस लकड़ी का उपयोग किया जाता है? ए साल, बी खैर, सी बबूल, डी साजा। सही उत्तर है बी खैर। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा पेड़ पश्चिमी हिमालय के समशीतोष्ण क्षेत्र में प्रचुर मात्रा में है? ए पाइन, बी देवदार, सी चांदी फर, डी ब्लू पाइन। सही उत्तर है बी देवदार। सवाल निम्नलिखित में से किस राज्य में सिंकोना का पेड़ नहीं उगता है? A Assam, B Kerala, C Chhattisgarh, D Paschim Bengal. सही उत्तर है सी छत्तीसगढ़। सवाल निम्नलिखित में से किसे जंगल की ज्वाला कहा जाता है? A Bauhinia variegata, B Jacaranda mimosifolia, C Butea monosperma, D Tectona grandis.
सही उत्तर है सी ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। सवाल सागौन के वन भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाते हैं? A Madhya Pradesh, B Uttar Pradesh, C Jharkhand, D Karnataka. सही उत्तर है ए मध्य प्रदेश। सवाल निम्नलिखित में से किस पौधे में फूल नहीं होते हैं? ए जैकफ्रूट, बी अंजीर, सी ऑर्किड, डी फन। सही उत्तर है डी फन। सवाल पश्चिमी हिमालय में अल्पाइन वनस्पति केवल 3000 मीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है, जबकि पूर्वी हिमालय में ये 4000 मीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है। एक ही पर्वत श्रेणी में इस भिन्नता का कारण है। ए पूर्वी हिमालय पश्चिमी हिमालय से अधिक है। बी पूर्वी हिमालय पश्चिमी हिमालय की तुलना में भूमध्य रेखा और समुद्री तट के निकट है। सी पूर्वी हिमालय पश्चिमी हिमालय की तुलना में अधिक मानसून वर्षा प्राप्त करता है। डी पूर्वी हिमालय की चट्टानें पश्चिमी हिमालय की चट्टानों की तुलना में अधिक उपजाऊ हैं। सही उत्तर है बी पूर्वी हिमालय पश्चिमी हिमालय की तुलना में भूमध्य रेखा और समुद्री तट के निकट है। सवाल मृग ऑरिक्स और चीरू में क्या अंतर है? ए ऑरिक्स गर्म शुष्क क्षेत्रों में रहने के लिए अनुकूलित है, जबकि चीरू ठंडे ऊंचे पहाड़ों के मैदानों और अर्ध रेगिस्तानी क्षेत्रों में रहने के लिए अनुकूलित है। बी ऑरिक्स का शिकार उसके सींगों के लिए किया जाता है, जबकि चीरू का शिकार उसकी कस्तूरी के लिए किया जाता है। सी ऑरिक्स केवल पश्चिमी भारत में मौजूद है, जबकि चीरू केवल उत्तर पूर्व भारत में मौजूद है। डी ऊपर दिए गए बयान ए, बी और सी में से कोई भी सही नहीं है। सही उत्तर है ए ऑरिक्स गर्म शुष्क क्षेत्रों में रहने के लिए अनुकूलित है, जबकि चीरू ठंडे ऊंचे पहाड़ों के मैदानों और अर्ध रेगिस्तानी क्षेत्रों में रहने के लिए अनुकूलित है। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? ए सागौन, जम्मू और कश्मीर। बी देवदार, मध्य प्रदेश। सी चंदन की लकड़ी, केरल। डी सुंदरी, पश्चिम बंगाल।
सही उत्तर है डी सुंदरी, पश्चिम बंगाल। सवाल लंबी जड़ों और नुकीले कांटों वाली झाड़ियों और छोटे पेड़ों वाले खुले अवरुद्ध वन आमतौर पर पाए जाते हैं। ए पूर्वी ओडिशा, बी उत्तर पूर्वी तमिलनाडु, सी शिवालिक और तेराई क्षेत्र, डी पश्चिमी आंध्र प्रदेश। सही उत्तर है डी पश्चिमी आंध्र प्रदेश। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा पेड़ समुद्र तल से सबसे अधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? ए देवदार, बी पाइन, सी साल, डी सागौन। सही उत्तर है ए देवदार। सवाल निम्नलिखित में से किस राज्य के वनों को उपोष्णकटिबंधीय वनों के रूप में वर्गीकृत किया गया है? A Kerala, B Madhya Pradesh, C Tamil Nadu, D Karnataka. सही उत्तर है बी मध्य प्रदेश। सवाल निम्नलिखित में से कौन अनिवार्य रूप से हिमालयी वनस्पति की प्रजाति नहीं है? A juniper, B mahogany, C चांदी प्राथमिकी, डी स्प्रूस। सही उत्तर है बी महोगनी। सवाल सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुउद्देशीय वृक्ष का उदाहरण है। ए शीशम, बी ढाक, सी नीलगिरी, डी खेजड़ी। सही उत्तर है डी खेजड़ी। सवाल लिसा किसके पेड़ से प्राप्त की जाती है? ए पाइन, बी देवदार, सी बुरांस, डी शीशम। सही उत्तर है ए पाइन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? A Sundarban, Paschim Bengal, B Bhitarkanika, Odisha, C Pichavaram, Tamil Nadu, D Vembanad, Karnataka.
सही उत्तर है डी वेमनाड, कर्नाटक। सवाल निम्नलिखित का मिलान कीजिए। सूची आई ए सागौन, बी देवदार, सी सुंदरी, डी सिंकोना। सूची ई वन हिमालयी तराई क्षेत्र दो, मध्य भारत तीन, सुंदरबन चार, हिमालय संहिता के उच्च ऊंचाई वाले क्षेत्र। A B C D A दो चार तीन एक, बी तीन दो एक चार, सी चार एक तीन दो, डी दो तीन चार एक। सही उत्तर है ए दो चार तीन एक। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई वन ए उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती, बी उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती, सी अल्पाइन, डी उष्णकटिबंधीय सदाबहार। सूची दो क्षेत्र एक अरुणाचल प्रदेश दो सह्याद्री तीन मध्य गंगा का मैदान चार तराई code A B C D A चार तीन एक दो, बी चार दो एक तीन, सी एक तीन दो चार, डी तीन एक चार दो। सही उत्तर है ए चार तीन एक दो। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई ए उष्णकटिबंधीय वन, बी शंकुवृक्ष वन, सी मैंग्रोव, डी पर्णपाती वन। सूची ई वन सुंदरबन दो, हिमाचल प्रदेश तीन, राजस्थान चार, Silent Valley code A B C D A एक दो चार तीन, बी दो एक चार तीन, सी एक चार दो तीन, डी चार दो एक तीन।
सही उत्तर है डी चार दो एक तीन। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई मैंग्रोव ए Achara Ratnagiri, B Kundapur, C Pichvam, D Vembanad. सूची दो राज्य एक कर्नाटक दो केरल तीन आंध्र प्रदेश चार महाराष्ट्र पाँच Tamil Nadu. Code A B C D A दो एक पाँच चार बी चार पाँच तीन दो सी दो पाँच तीन चार डी चार एक पाँच दो। सही उत्तर है डी चार एक पाँच दो। सवाल निम्न में से किस राज्य में सिंचाई के तहत कुल फसली क्षेत्र का प्रतिशत 2011 सर्वाधिक है? A Madhya Pradesh, B Maharashtra, C Uttar Pradesh, D Haryana. सही उत्तर है डी हरियाणा। सवाल भारत के किस राज्य में सिंचाई का सर्वाधिक विस्तार प्रतिशत है? A Punjab, B Uttar Pradesh, C Haryana, D Madhya Pradesh. सही उत्तर है ए पंजाब। सवाल जीवन रक्षक या सुरक्षात्मक सिंचाई को संदर्भित करता है। ए पानी का लगातार प्रवाह, बी महत्वपूर्ण विकास चरण में सिंचाई, सी पीडब्ल्यूपी सिंचाई, डी वैकल्पिक गीला और सुखाने। सही उत्तर है सी पीडब्ल्यूपी सिंचाई। सवाल पिछले 25 वर्षों के दौरान नलकूप सिंचाई का विकास सबसे शानदार रहा है। ए गंगा घाघरा दोआब, बी गंगा यमुना दोआब, सी सरयूपा मैदान, डी बुंदेलखंड। सही उत्तर है सी सरयूपा मैदान। सवाल भारत के किस राज्य में सर्वाधिक क्षेत्रफल नलकूपों से सिंचित होता है? A Madhya Pradesh, B Bihar, C Rajasthan, D Uttar Pradesh.
सही उत्तर है डी उत्तर प्रदेश। सवाल निम्नलिखित में से किस राज्य में नलकूप सिंचाई का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? A Bihar, B Haryana, C Uttar Pradesh, D Punjab. सही उत्तर है सी उत्तर प्रदेश। सवाल भारत में माला नहर प्रणाली किसके द्वारा प्रस्तावित की गई थी? A K L Rao, B Dinesh J Dastur, C Visvesvaraya, D Y K Alagh. सही उत्तर है बी दिनेश जे दस्तूर। सवाल दक्षिण भारत में अग्रणी या सिंचाई कार्य किसे माना जाता है? A Sir Arthur Cotton, B Colonel Baird Smith, C Lieutenant Blaine, D Colonel Robert Smith. सही उत्तर है ए सर आर्थर कॉटन। सवाल भारत की अधिकतम सिंचाई क्षमता किसके द्वारा सृजित की जाती है? ए प्रमुख परियोजनाएं, बी छोटी परियोजनाएं और प्रमुख परियोजनाएं, सी छोटी परियोजनाएं, डी मध्यम परियोजनाएं। सही उत्तर है बी छोटी परियोजनाएं और प्रमुख परियोजनाएं। सवाल फरका नहर की जलवहन क्षमता है। ए पचहत्तर हजार क्यूसेक, बी सत्तर हजार क्यूसेक, सी चालीस हजार क्यूसेक, डी पैंतीस हजार क्यूसेक। सही उत्तर है सी चालीस हजार क्यूसेक। सवाल मंगलम सिंचाई परियोजना अवस्थित है। A Andhra Pradesh, B Kerala, C Tamil Nadu, D Paschim Bengal. सही उत्तर है बी केरल। सवाल सारण सिंचाई नहर नदी से निकाली जाती है। एक पुत्र, बी गंगा, ग कोसी, द गंडक। सही उत्तर है द गंडक। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी नहर प्रणाली बिहार के क्षेत्रों की सिंचाई करती है? ए ऊपरी गंगा नहर, बी त्रिवेणी नहर, सी शारदा नहर, डी पूर्वी यमुना नहर।
सही उत्तर है बी त्रिवेणी नहर। सवाल इंदिरा गांधी नहर का स्रोत है। ए गांधी सागर बाँध, बी भाखड़ा बाँध, सी हरिके बैराज, डी गोविंद बल्लभ सागर बाँध। सही उत्तर है सी हरिके बैराज। सवाल हरिके बैराज इंदिरा गांधी नहर के लिए पानी का स्रोत नदियों के संगम पर है। ए रावी और ब्यास, बी झेलम और चिनाब, सी चिनाब और सतलुज, डी ब्यास और सतलुज। सही उत्तर है डी ब्यास और सतलुज। सवाल राजस्थान इंदिरा नहर कहाँ से निकलती है? A Ravi, B Beas, C Sutlej, D Chambal. सही उत्तर है सी सतलुज। सवाल इंदिरा गांधी नहर का निर्माण वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रारंभ हुआ तथा इसका उद्गम कहाँ से है? ए सतलुज नदी पर भाखड़ा बाँध, बी रिहंद नदी पर रिहंद घाटी परियोजना, सी महानदी पर हीराकुंड परियोजना, डी सतलुज नदी पर हरिके बाँध। सही उत्तर है डी सतलुज नदी पर हरिके बाँध। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी नदी परियोजना ब्यास नदी के पोंग बैराज के पानी का उपयोग करती है? ए इंदिरा गांधी नहर परियोजना, बी पोचमपाड परियोजना, सी मयूराक्षी परियोजना, डी नागार्जुन सागर परियोजना। सही उत्तर है ए इंदिरा गांधी नहर परियोजना। सवाल भारत में विश्व की सबसे अच्छी तरह से विकसित और सबसे पुरानी नहर प्रणाली कौन सी है? ए गंगा नहर, बी सीकरी नहर, सी इंदिरा गांधी नहर परियोजना, डी कृष्णा गोदावरी नहर प्रणाली। सही उत्तर है ए गंगा नहर। सवाल गंगा नहर, जो कि सबसे पुरानी नहरों में से एक है, का निर्माण महाराजा गंगा सिंह जी ने में करवाया था। ए 1930, बी 1927, सी 1944, डी 1932।
सही उत्तर है बी 1927। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ए. इंदिरा गांधी नहर में घग्गर के पानी का उपयोग किया जाता है। बी. नर्मदा अमरकंटक क्षेत्र से निकलती है। सी. निजाम सागर मंजरा नदी पर स्थित है। डी. पेनगंगा गोदावरी की सहायक नदी है। सही उत्तर है ए. इंदिरा गांधी नहर में घग्गर के पानी का उपयोग किया जाता है। सवाल निचली गंगा नहर गंगा से निकाली जाती है। A. Haridwar, B. Narora, C. Bareilly, D. Kanpur. सही उत्तर है बी. नरोरा। सवाल हरियाली एक नई योजना है। ए. दूसरी हरित क्रांति, बी. बंजर भूमि का विकास, सी. रेगिस्तानी भूमि का वनीकरण, डी. घास के मैदान का विकास। सही उत्तर है बी. बंजर भूमि का विकास। सवाल हरियाली योजना का संबंध है। ए. मृदा प्रबंधन, बी. वायु प्रबंधन, सी. फसल प्रबंधन, डी. जल प्रबंधन। सही उत्तर है डी. जल प्रबंधन। सवाल भारतीय के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए. देश के लगभग एक तिहाई क्षेत्र में 750 मिलीमीटर से अधिक वार्षिक वर्षा दर्ज की जाती है। बी. देश में सिंचाई के प्रमुख स्रोत कुएं हैं। सी. जलोढ़ मिट्टी देश के उत्तरी मैदानों में मिट्टी का प्रमुख प्रकार है। डी. पर्वतीय क्षेत्रों में देश के सतह क्षेत्र का लगभग 30 प्रतिशत हिस्सा है। सही उत्तर है बी. देश में सिंचाई के प्रमुख स्रोत कुएं हैं। सवाल इंदिरा गांधी नहर को पानी की आपूर्ति एक, ब्यास दो, चिनाब तीन, रावी चार, सतलुज से प्राप्त होती है। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करें। कोड ए एक और दो, बी दो और तीन, सी एक, दो और तीन, डी एक, तीन और चार।
सही उत्तर है डी एक, तीन और चार। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा से शारदा उपनदी कमान विकास परियोजना का के मुख्य उद्देश्य है है? एक, कृषि उत्पादन में वृद्धि करना। दो, बहुफसली खेती द्वारा भूमि उपयोग के स्वरूप में परिवर्तन करना। तीन, भूमि प्रबंधन में सुधार। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए, केवल एक, बी, केवल एक और दो, सी, केवल दो और तीन, डी, उपरोक्त सभी। सही उत्तर है डी, उपरोक्त सभी। सवाल, एकीकृत वाटरशेड विकास कार्यक्रम को लागू करने के क्या लाभ हैं? एक, मृदा अपवाह की रोकथाम। दो, देश की बारहमासी नदियों को मौसमी नदियों से जोड़ना। तीन, वर्षा जल संचयन और भूजल स्तर का पुनर्भरण। चार, प्राकृतिक वनस्पति का पुनर्जनन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए, एक और दो, बी, दो, तीन और चार, सी, एक, तीन और चार, डी, एक, दो, तीन और चार। सही उत्तर है सी, एक, तीन और चार। सवाल निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। कार्यक्रम मंत्रालय परियोजना एक, सूखा प्रवण क्षेत्र कृषि मंत्रालय मंत्रालय दो, मरुस्थल विकास पर्यावरण और वन मंत्रालय तीन, राष्ट्रीय वर्षा क्षेत्रों के लिए जलसंभर ग्रामीण विकास परियोजना मंत्रालय। उपरोक्त में से कौन सा से युग्म सही सुमेलित है है? ए, केवल एक और दो, बी, केवल तीन, सी, एक, दो और तीन, ड, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है द, इनमें से कोई नहीं। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा से ड्रिप सिंचाई पद्धति के लाभ फायदे हैं हैं? एक, खरपतवार में कमी। दो, मृदा लवणता में कमी। तीन, मृदा अपरदन में कमी। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए, केवल एक और दो, बी, केवल तीन, सी, केवल एक और तीन, डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है सी, केवल एक और तीन। सवाल नीचे दो कथन दिए गए हैं। एक है अभिकथन ए और दूसरा है कारण आर. दावा ए प्रायद्वीपीय भारत में सिंचाई के प्रमुख स्रोतों में से एक तालाब है। कारण आर प्रायद्वीपीय क्षेत्र की अधिकांश नदियां मौसमी हैं। कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। सवाल सूक्ष्म सिंचाई के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है है? एक, उर्वरक पोषक तत्वों के नुकसान को कम किया जा सकता है। दो, ये शुष्क भूमि की खेती में सिंचाई का एकमात्र साधन है। तीन, खेती के कुछ क्षेत्रों में भूजल के घटते स्तर को रोका जा सकता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक, बी दो और तीन, सी एक और तीन, डी एक, दो और तीन। सही उत्तर है सी एक और तीन।